हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे से हैं। तो आज मैम आपके लिए एक कॉन्सेप्ट लेकर आई हैं, वो लर्निंग वर्क है और आज मैम आपके लिए लेकर आई हैं बर्ड्स नेम। आपने बर्ड्स नेम तो लर्न किए हैं और आपको बर्ड्स के नेम भी पता होंगे, तो क्या आपको बर्ड्स के नेम hindi में पता है? यस और नो? नहीं ना? तो आज मैम आपको बर्ड्स के नेम लर्न कराने वाली हैं, यानी आज हम पक्षियों के नाम लर्न करेंगे। बर्ड्स english वर्ड एंड पक्षी hindi. तो आपने बर्ड्स नेम लर्न किए हुए हैं, लेकिन आज हम बर्ड्स नेम करेंगे hindi में लर्न। तो आप अपनी बुक ओपन कीजिए, पेज नंबर 43। देखिए इस पेज में इतने सारे बर्ड्स नहीं हैं, तो मैम ने आपके लिए बहुत सारे बर्ड्स की एक लिस्ट बनाई है, तो आज हम उन्हें लर्न करेंगे english में भी और hindi में भी। ओके, तो देखिए यहाँ पर कुछ पक्षी दिए हुए हैं इस पेज में, हमें उन्हें पहचानना है। ओके, आप इस पक्षी को पहचानते हैं? ये कौन सा है? पिकॉक, मोर, और हमारा नेशनल बर्ड भी है। आपको पता है जब रेन होती है, जब क्लाउड्स आते हैं, तो जो ये मोर है ये डांस करता है अपने फैदर्स को फैलाकर, अपने पंखों को फैलाकर ये डांस करता है। और आपको पता है इसके फैदर कितने ब्यूटीफुल है, है ना? ये कौन सा बर्ड है? मोर। वक। अब आपको वक से कुछ याद आ रहा है? यस, हमने जब व्यंजन लर्न किए थे तो हमने व वक उसमें रीड किया हुआ है, और व वक, व से वक और व क वक, यानी ये दो अक्षर वाला भी शब्द है। नेक्स्ट है कबूतर, पिजन। लर्न किया आपने? देखा हुआ है कभी? यस, ये वाइट कलर के भी होते हैं और थोड़ा सा इनका ग्रे वाला कलर भी होता है, ब्लैकिश में थोड़ा सा होता है ना। नेक्स्ट है मुर्गा, उल्लू, आउल। आपको पता है ये रात को जागता है और दिन में सोता है, और हमने उल्लू लर्न भी किया हुआ है अपने स्वर जब हमने लर्न किए थे, किए थे ना, उ उल्लू।
ये कौन सा पक्षी है? कौवा। ब्लैक कलर का होता है और ये तो आम है, है ना? देखते ही हैं आप सब जगह, देखते हैं ना। नेक्स्ट है बगुला। बगुला को english में कहते हैं हेरन। और आपको पता है ये एक वाटर बर्ड है, यानी ये पानी में रहने वाला पक्षी है और इसका फेवरेट फूड है मछलियाँ, फिश। ये पानी में ही रहता है और जब इसको भूख लगती है तो जल्दी से मछलियों का शिकार करता है। नेक्स्ट है डक, बतख। अब देखिए बतख कैसे साउंड करता है, क्वैक क्वैक करता है ना। और बतख यहाँ आपको दिख रहा होगा बोर्ड पर, ये तीन अक्षर वाला भी शब्द है, ब त ख, बतख। तो आपने बस इतने लर्न करने हैं? नहीं मैम, आपके लिए यहाँ देखिए कितने सारे बर्ड्स के नेम लेकर आई हैं। तो हम देखिए पहचानेंगे भी, ये मैम ने लर्न करा दिया अभी। क्रो, कौवा, कबूतर, स्पेरो। स्पेरो एक छोटी सी लिटिल बर्ड होती है, सबसे छोटी आपने देखा होगा, उसको हम कहते हैं स्पेरो। गोरैया, और ये है स्वान, हंस। मोर, मोर को कहते हैं पिकॉक। चील, इसकी कितनी शार्प आईज होती है। चील, ईगल, ये अपने शिकार को आपको पता है दूर से ही देख लेती है। नेक्स्ट है पैरट, तोता hindi में कहते हैं। रॉबिन, हेन, मुर्गी, डक, बतख, शुतुरमुर्ग यानी ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच जो है वो फ्लाइटलेस बर्ड है। अब आप कहेंगे कि ये बर्ड है लेकिन ये फ्लाइटलेस है। ये फ्लाइटलेस क्यों है? क्योंकि इसकी बॉडी जो है बहुत हैवी होती है, तो इसलिए ये फ्लाई ज़्यादा दूर तक नहीं कर पाता है। मुर्गा, राजहंस, फ्लेमिंगो, ये थोड़ा सा इसका जो शेड होता है लाइट पिंक कलर का होता है। पेंगुइन, ये तो आपने देखे होंगे ना कितने क्यूट से बर्ड्स होते हैं। बुलबुल और बगुला यानी क्रेन।
नेक्स्ट में आपने ये लर्न देखिए पीकॉक यानी मोर, पीहेन इट मीन्स मोरनी। मैम ने आपको स्पेरो के बारे में भी बताया है, पैरट भी बताया है, कुकू, कोयल, दोनों ही नाम कितने क्यूट है ना, कुकू एंड कोयल। फैल्कन यानी बाज, पिजन, डव, क्रो, कौवा, आउल के बारे में मैम ने आपको बताया है, मैना, वल्चर, गिद्ध, हैन, मुर्गी, किंगफिशर, आपने देखी है ये वाली बर्ड, इसका hindi नेम है राम चिरैया। नेक्स्ट है वुड पीकर। ये क्या, इसका नाम वुड पीकर क्यों है? क्योंकि ये वुड में हॉल करता है with the help of its beak. Okay, and penguin, जैसे मैम ने अभी आपको बताया था, क्यूट बर्ड। तो देखा आपने कितने सारे आज हमने बर्ड्स के नेम लर्न करे हैं, english में भी एंड hindi में भी। तो ये हमारी hindi की क्लास है तो मोस्टली आपको hindi वाले नेम्स पे ज़्यादा ध्यान देना है। ओके, और नेक्स्ट अब कॉन्सेप्ट मैम आपके लिए लेकर आएंगी सब्जियों के नाम। और सब्जियों के नाम नहीं लेकर आएंगी, साथ में आपको सब्जियां मैम आपको खिलाएंगी भी। ओके, तो चलिए जल्दी से मिलेंगे एक और नई क्लास में नए कॉन्सेप्ट के साथ। बाय।